Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, Reasoning Mentor at Abhimanu IAS, and in this session that is uh, अभ्यास 2.0, जिसका रीजनिंग का फिफ्थ सेशन है, ठीक है, जो कि हरियाणा सिविल सर्विसेज 2024 के लिए है। तो ये सी सेट का रीजनिंग का जो सेशन है, इसमें आज हम डिस्कस करेंगे कोडिंग डिकोडिंग। I hope आपने प्रीवियस सेशंस को भी जो है एक बार गो थ्रू किया होगा, उनमें जो भी टॉपिक मैंने आपको करवाए हैं उनको भी आपने गो थ्रू किया होगा, ठीक है। तो अभी हम सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इस सेशन में आपको मैं पी वाई क्यूज़ के साथ साथ में आपको इसका कॉन्सेप्ट भी बताऊंगा, ठीक है। तो जुड़े रहना आपने मेरे साथ में। और सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि एच सी एस प्रीलिम के लिए जो फास्ट ट्रैक जो बैच है, ये आप जो है परचेज कर सकते हैं विद इन थर्टी फाइव थाउजेंड। ये लाइव बैच रहेगा। इसका जो है आप देख सकते हैं कि हरियाणा सिविल सर्विसेज के लिए अभिमन्यु जो है नंबर वन इंस्टीट्यूट है, ठीक है, और एच सी एस प्रेप, जिसमें कि 41 प्लस सिलेक्शन है हमारी 2021 में और 27 प्लस सिलेक्शन है हमारी 2022 में, ठीक है। तो ये 75 डेज़ का जो है एक कोर्स है जिसमें कि आप सभी चीज़ों को अवेल कर पाएंगे। क्या क्या चीज़ें इसमें अवेलेबल हैं वो मैं आपको बताऊंगा। देखिए, इसमें आपको offline classes, online classes, C SAT classes, PDF and notes, test series, ठीक है, और साथ ही साथ आपको मेंटरशिप भी मिल रही है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप अवेल कर सकते हैं हमसे फ्रॉम abhimanu IAS. तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको कोडिंग डिकोडिंग का कॉन्सेप्ट बताऊंगा, ठीक है, कि किस तरह से कोड होता है, ठीक है, उसको डिकोड कैसे किया जाता है। देखिए, आपको एक वर्ड दिया जाएगा, ठीक है, वर्ड को किसी लॉजिक के थ्रू कोड किया जाएगा। कोई लॉजिक होगा, कुछ भी हो सकता है, ठीक है, उसको उसकी तरह तरफ से कोड किया जाएगा इसका यूज़ करके। और इसमें जो है हमने क्या करना है, हमने इस लॉजिक को ही फाइंड आउट करना है, ठीक है। जब ये लॉजिक फाइंड आउट हो जाएगा तो उस लॉजिक को हम अप्लाई करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में, जो भी आपको क्वेश्चन गिवन होगा। जैसे कि यहाँ पे आ, आप ऐसे लेके चले कि चलिए इसकी जगह मैं आपको बताता हूँ क्वेश्चन एक और। ये वर्ड है क्वेस्ट, इसको कोड किया S W G U V, ये कोड कर दिया। देखिए ये वर्ड है, वर्ड के सामने ही इसका कोड लिखा गया है, ठीक है। आपने कैसे इसको फाइंड आउट करना है, हमने देखिए यहाँ पे देखिए Q से S बनाया है, U से W, E से G, S से U, T से V। हो सकता है क्रॉस में भी इसका रिलेशन बने, ठीक है। मैं आपको यहीं पे बता दूंगा कि इसमें पैटर्न कैसे बनेंगे और इनकी पोजीशन वैल्यू को भी आप कैसे फाइंड आउट कर पाएंगे। देखिए इजॉटी वर्ड है, इजॉटी वर्ड का आपने यूज़ करना है, ठीक है। इजॉटी मतलब क्या है, यहाँ पे ये बिहेवियरल इंग्लिश में यूज़ नहीं होगा कभी भी, हमने सिर्फ रीजनिंग के लिए बनाया इसमें। तो ई फाइव पे, जे टेन पे, O fifteen, T twenty and Y twenty five.
इनमें आसपास के जो लेटर्स हैं उनकी पोजीशन वैल्यू को इससे फाइंड आउट किया जा सकता है। जैसे कि अगर हम देखें ओ के जस्ट बाद आता है पी, पी के जस्ट बाद क्यू, तो ये कौन से नंबर पे आएगा, सेवनटीन, ओ फिफ्टीन पे, ए सेवनटीन पे, ठीक है। टी के जस्ट बाद यू आता है तो ये कितने हैं, ट्वेंटी वन, ठीक है। ई फाइव, टी के जस्ट पहले, टी ट्वेंटी पे है, इसके जस्ट पहले क्या आता है, एस, तो ये नाइनटीन पे। इसी तरह से एस नाइनटीन, ठीक है। यू के बाद वी आता है, वी के बाद डब्ल्यू, तो ये ट्वेंटी थ्री, ई के बाद एफ आता है, एफ के बाद जी, ये सेवन पे, एस के बाद टी, टी के बाद यू ट्वेंटी वन, ठीक है। और ये कितने पे बनेगा, इसके जस्ट बाद ये बनता है तो ये ट्वेंटी टू पे, ठीक है। अब आपने लॉजिक को देखना है, लॉजिक को कैसे देखेंगे, इसमें कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो देखिए यहाँ पे सेवनटीन से नाइनटीन हुआ तो इसमें क्या हो रहा है, प्लस टू, ट्वेंटी वन से ट्वेंटी थ्री प्लस टू, जो है फाइव से सेवन प्लस टू, नाइनटीन से ट्वेंटी वन प्लस टू, ट्वेंटी से ट्वेंटी टू प्लस टू, ठीक है। तो सभी में आपको क्या देखने को मिल रहा है इसमें, इसमें नेक्स्ट जो है सेकंड लेटर जो है आपको इसमें देखने को मिल रहा है, जो भी लेटर यहाँ पे अवेलेबल है। अब देखिए लॉजिक जब आपको मिल गया तो आप इसका यूज करके देखेंगे। लॉजिक ये है, इसका यूज करेंगे नेक्स्ट वर्ड में। मान लीजिए यहाँ पे आपको क्वेश्चन जो है आ गया इस तरह से, आ, कोई भी वर्ड हम लेके चलते हैं, जैसे कि ग्रेट वर्ड है, ठीक है। तो ये वर्ड है, इसमें हम अप्लाई करेंगे। अब हम नंबर नहीं लिखेंगे, हमने क्या करना है इसमें प्लस टू करना है, मतलब जी के बाद क्या आएगा, जी के बाद आता है एच, एच के बाद क्या आएगा आई, ठीक है, आर के बाद एस, एस के बाद टी, ई के बाद एफ, एफ के बाद जी, ए के बाद बी, बी के बाद सी, ठीक है, टी में टू कर दो ऐड तो वी। तो ये बन रहा है इसमें कोड, ठीक है। ये वर्ड था, ये कोड बना दिया हमने, इस लॉजिक का यूज करके इसको बना दिया, ठीक है। अब आपको ये डिफरेंट टाइप के लॉजिक इसमें देखने को मिलते हैं। आपने क्या करना है, देखिए अगर आपने नंबर्स को अच्छे से करना है, ठीक है, तो आपने क्या करना है, एटलीस्ट ट्वेंटी वर्ड लिख लो। ट्वेंटी वर्ड के सामने इस तरह से इनकी पोजीशन वैल्यू लिख लो ऊपर, ठीक है। जैसे ए वन पे है, बी टू पे, सी थ्री पे, तो आपको इसी तरह से इजोटी का भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो उनकी पोजीशन वैल्यू लिख लो। अगर जब तक आपके ट्वेंटियथ वर्ड होगा तब तक आपको काफ़ी चीज़ें इसमें लर्न हो जाएंगी, ठीक है। साथ ही साथ मैं आपको बताता हूँ उसमें कुछ लेटर्स की पोजीशन आप याद रख सकते हो, जैसे कि जी, जी सेवन पे आता है जी, तो जी सेवन सबमिट से आप याद रख लो, ठीक है। उसी तरह से एम, एम कौन से नंबर पे आता है, अगर हम ए से जेड तक देखें तो 26 लेटर है, अगर हम उसका 26 का हाफ कर देते हो तो 13, तो एम आता है 13 पे, ठीक है। तो इससे रिलेटेड है, ठीक है। ये एम थर्टीन इसमें बना है, एम के जस्ट बाद एन है, उसकी पोजीशन भी आपको याद हो जाएगी। और ओ के जस्ट पहले या ओ के जस्ट बाद अगर आप देखोगे तो लेटर की पोजीशन को फाइंड आउट कर पाओगे, ठीक है। उसी तरह से एम का अगर मैं इसको अपसाइड डाउन करता हूँ तो ये बनता है डब्ल्यू, और इसमें क्या करते हैं, इसमें टेन ऐड कर दे तो क्या बनेगा, ये ट्वेंटी थ्री बन जाएगा, तो ट्वेंटी थ्री पे डब्ल्यू है, ठीक है। तो ऐसे आप याद रख सकते हैं, जैसे कि T twenty, T twenty cricket का एक फॉर्मेट है, ठीक है। तो ये थे पोजीशन वैल्यू के लिए। अब हम चलते हैं इसमें ऑपोजिट्स भी आते हैं। ऑपोजिट्स मैं आपको बताता हूँ।
देखिए इस तरह से कुछ लेटर्स हैं, ये मैंने ए से लेके एम तक लेटर्स को लिखा, ठीक है। अब रिवर्स ऑर्डर में यहाँ से आपने एन ऑनवर्ड जो है लिखना शुरू कर देना, N O P Q R S T U V W X Y Z, ठीक है। ये मैंने लेटर्स को लिख दिया। अब देखिए ए वन पे है जेड ट्वेंटी सिक्स, दोनों का अगर मैं सम कर दूंगा तो ये ट्वेंटी सेवन बनता है, ठीक है। बी टू पे है और वाई ट्वेंटी फाइव, दोनों का अगर सम कर देंगे तो ट्वेंटी सेवन बनता है। इसी तरह से आपके ये लेटर चलेंगे, जैसे कि एम थर्टीन पे है और एन फोर्टीन पे, इनका दोनों का सम करेंगे ट्वेंटी सेवन। तो ये आपको हेल्प करेगा जो ऑपोजिट्स है उनको याद करने में, उनकी पोजीशन वैल्यू को याद करने में, ठीक है। तो अगर आपके पास देखिए क्या होता है, एग्जाम में हमें टाइम मिलता है, ठीक है। अगर आप जैसे कि रीजनिंग का सेक्शन कर रहे हैं, मान लीजिए ऐसा क्वेश्चन आ गया जिसमें कि जो है दोनों का आमने सामने जो है लेटर्स का सम जो है ट्वेंटी सेवन बन रहा है, तो उसका मीनिंग क्या ऑपोजिट है, ठीक है। तो आप आपको एकदम से दिमाग में आना चाहिए कि इस तरह से लेटर्स को हमने रिवर्स ऑर्डर में, पहले हमने जो है उसी ऑर्डर में लिखना जैसे ऑर्डर है, उसके बाद हमने रिवर्स ऑर्डर में लिखना है, ठीक है, एन ऑनवर्ड। तो इस तरह से इन और जो है लेटर्स की हम पोजीशन वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल है, यही ग्रेट वर्ड का अगर मैं इसमें कोड देखूं, इसके ऑपोजिट क्या बनेगा, जी का ऑपोजिट आएगा टी, ठीक है, आर का ऑपोजिट आई, ई का ऑपोजिट वी, ए का ऑपोजिट जेड, टी का ऑपोजिट जी, ठीक है। तो अगर आप इसको एक बार एक दो बार प्रैक्टिस कर लेंगे, या जैसे क्वेश्चंस है, मैंने जैसे आपको बोला था कि इनको याद करने का क्या तरीका है, आप क्या करो, वर्ड ऐसे लिखो जैसे ग्रेट, इसके ऊपर पोजीशन वैल्यू लिख दो, उसके सामने ही इसके ऑपोजिट लिख दो, ठीक है। तो देखिए आपको लेटर भी, लेटर की पोजीशन भी याद हो रही है, उसके ऑपोजिट भी हमें याद हो रहे हैं, और साथ ही साथ क्या है, जो आप इसमें पोजीशन वैल्यू जो आपने इसमें ऑपोजिट लिखे, जैसे कि टी, आई, वी, जेड और जी, इनके भी आप जो है पोजीशन वैल्यू लिख दो, तो आपको इसमें से दोनों ही चीज़ें याद हो जाएंगी, ठीक है। तो ये तो था इसमें से कि हम इनकी पोजीशन वैल्यू के यूज़ करेंगे। देखिए मैं आपको क्यों इसमें स्ट्रेस कर रहा हूँ इन चीज़ों को जो है याद करने के लिए, क्योंकि ये चीज़ जो है आपको कोडिंग डिकोडिंग में भी हेल्प करेंगी, साथ ही साथ आपको हेल्प करेंगी। ये एक सीरीज टॉपिक है, अल्फ़ाबेटिकल सीरीज, जिसमें कि अल्फ़ाबेट की पोजीशंस आती हैं, उनमें उनके ऑपोजिट्स का भी यूज़ किया जाता है, वो आपको उसमें हेल्प करेगा। एक और टॉपिक है एनोलॉजी, उसमें भी हेल्प करेगा। क्लासिफिकेशन टॉपिक है, उसमें भी हेल्प करेगा, ठीक है। तो तीन से चार टॉपिक्स में ये आपको हेल्प करेगा। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ इसमें पैटर्न्स, तो पैटर्न्स किस तरह से होते हैं, उनका यूज़ कैसे करेंगे। देखिए जैसे कि हम एग्जाम्पल लेते हैं इस ग्रेट वर्ड का। पहला पैटर्न तो आएगा कि आमने सामने इसमें कोडिंग हो, बिल्कुल सामने, ठीक है। जैसे जी के बाद एच आ गया, एच आर के बाद एस आ गया, ई के बाद एफ आ गया, ए के बाद बी, ये एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये देखने को मिलेगा, पहला ये, ठीक है। सेकंड इसमें आ सकता है कि यही ग्रेट वर्ड का एग्जांपल ले लेते हैं, तो इसमें जी का ऑपोजिट टी, सॉरी ये पहला लेटर है, इसका क्रॉस में इस लास्ट लेटर के सामने यहाँ पे कोड किया हो, ठीक है। मान लीजिए इसका मैं ऑपोजिट ही लिख, जी का ऑपोजिट टी, ठीक है, आर का ऑपोजिट आई, ई का ऑपोजिट वी, ए का ऑपोजिट जेड, टी का ऑपोजिट जी, ठीक है। तो ऐसे क्रॉस में इस पैटर्न को हम क्रॉस पैटर्न बोल लेंगे, या ऐसे मानकर चलो कि लास्ट को फर्स्ट में कोड किया, फर्स्ट को लास्ट में, ऐसे क्रॉस में इसको कोडिंग की गई है, ठीक है। तीसरा हम लेके चलते हैं इसमें कि इसमें कोडिंग ऐसा हो सकता है कि इसको फर्स्ट लेटर की कोडिंग सेकंड लेटर के सामने, सेकंड की थर्ड के सामने, थर्ड की फोर्थ के सामने, फोर्थ की फिफ्थ के सामने, और फिफ्थ की लास्ट में जो लास्ट लेटर है उसकी फर्स्ट में की हो, ठीक है। ऐसे इसमें कोडिंग की हो सकती है, या इसको पार्ट्स में भी तोड़ा हुआ हो सकता है। जैसे चौथा अगर हम देखें यहाँ पे एग्जाम्पल ले लेते हैं कि यही ग्रेट्स वर्ड है, ग्रेट उसमें ऐसे लगा दिया, ग्रेट्स मैंने बना दिया, ठीक है। अगर आपके पास इवन नंबर ऑफ लेटर्स हैं तो इस तरह से उनमें पार्ट में इसको तोड़ा हुआ हो सकता है, ठीक है। दो पार्ट में डिवाइड कर दिया और क्रॉस में इसमें कोडिंग कर दी, ठीक है। ऐसे आपको कोडिंग इसमें मिल सकती है, ठीक है। इवन आपको ऐसे भी मिल सकता है कि मान लीजिए जैसे ऑड नंबर ऑफ लेटर्स हैं, ठीक है, उनको इस तरह से तीन पार्ट में तोड़ दिया, यहाँ पे क्रॉस में कोडिंग, इसमें क्रॉस में कोडिंग, और इसके जो है कोडिंग डिफरेंट हो, इन दोनों पार्ट से डिफरेंट हो। हो सकता है इसमें माइनस करके हो, इसमें प्लस करके हो, इसमें ऑपोजिट आ जाए, ठीक है। तो ये पैटर्न्स को आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको पैटर्न समझ आ जाएंगे तो आप इजीली इस क्वेश्चन को कर पाएंगे, ठीक है। तो ये थे कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स। अभी हम करते हैं क्वेश्चंस को डिस्कस। कुछ पी वाई को, पी वाई क्यूज को इसमें इंक्लूड किया गया है। जैसे कि पहला क्वेश्चन है, ठीक है। इस क्वेश्चन में क्या गिवन है कि रीजनिंग वर्ड है, इसको लिखा गया है इस फॉर्म में, इसको इस फॉर्म में लिखा गया है, ठीक है। तो हमें बताना है कि ऑडिशंस वर्ड है, इसको कैसे लिखा जाएगा। तो आपने क्या करना है, इस तरह से आपने कैपिटल में रीजनिंग वर्ड को लिख दिया, ठीक है। इसको लिखने के बाद आप क्या करेंगे, सामने ही इसके कोड लिख देंगे T B F S M F M G P, ये आपने कोड कर दिया, ये सामने लिख दिया इसका कोड। अब इसको पहचानना है, पहचानेंगे कैसे? देखिए इनकी अगर मैं पोजीशन वैल्यू लिखूं तो पोजीशन वैल्यू से भी इसको पहचाना जा सकता है, जैसे कि R eighteen E five A one S nineteen O fifteen fourteen nine fourteen seven. उसी तरह से twenty two six nineteen thirteen सिक्स, थर्टीन, सेवन और सिक्सटीन, ठीक है। एक तरीका होता है कि आप लेटर को आपस में रिलेट करने की कोशिश करो, नंबर को आपस में रिलेट करने की कोशिश करो। जैसे कि देखिए 18 से 19, आर से एस, एस से टी, 19 से 20, 5 से 6, 8 ए से बी, मतलब 1 से 2, ऐसे क्रॉस में हो सकता है। तो ये क्या आ रहा है, इसमें सभी में प्लस वन बन रहा है, मतलब ओवरऑल जो चार लेटर हैं इसमें यहाँ पे ये पार्ट में तोड़ा गया है इसको, ठीक है। इन लेटर्स में क्रॉस में इसमें कोडिंग की है, जैसे मैंने आपको लास्ट में इसमें बताया था, ठीक है, प्रीवियस पेज पे जो मैंने आपको यहाँ पे बताया था इसमें कोडिंग, ठीक है, ये वाले कोडिंग, ठीक है। अब यही चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। अब देखिए इसमें 15 से 13 ये क्या हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है माइनस टू, ठीक है, माइनस टू, ये पार्ट अलग है। और देखिए इसमें जी से एफ क्या होगा, जी सात से छः हो रहा है, तो यहाँ पे माइनस वन। इसमें देखिए 14 से जो है यहाँ पे थर्टीन, तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें भी माइनस वन हो रहा है। और ये 14 से 16, देखिए क्रॉस में 14 से 16 इसमें प्लस टू, और आई नाइन से सेवन इसमें भी क्या हो रहा है, इसमें माइनस टू हो रहा है। तो आपको ऐसे कोडिंग देखने को मिल रहा है, एक पैटर्न आपको इसमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब क्या यही चीज़ आपके अप्लाई हो रही है इसमें ऑडिशंस वर्ड में। अब आप इसको देखेंगे यहाँ पे यही चीज़ को हम अप्लाई करेंगे। तो देखिए पहला पार्ट जो था ऑडी, इसको आप देखोगे तो आई में क्या करना है हमने, इसमें यहाँ पे प्लस वन करना था, ठीक है, 19 से 20, तो आई से जे, डी से ई, यू से वी और ए से बी, ये बना जे ई वी बी, ठीक है। तो जे ई वी बी यहाँ पे मिल रहा है आपको, देखिए ये आपका इसका आंसर बनना चाहिए, ठीक है। तो अब हम इसको चेक करेंगे, जैसे टी से क्या करना है इसमें माइनस टू, तो क्या आ रहा है आर, यहाँ पे माइनस टू करेंगे। इसमें देखिए एस से तो माइनस वन करना है तो क्या आएगा, एस से पहले आर आता है, एन से पहले क्या आता है एम आता है, तो आपको देखो डबल आर एम ये देखने को मिल रहा है। और आगे भी आपको यहाँ पे इसी तरह से देखने को मिलेगी। तो ये जो आपका कोड बन रहा है तो ऑप्शन सी में देखने को मिल रहा है, ठीक है। आप इसको कंप्लीट भी कर सकते हैं। जब आपको ऐसे पता चल गया कि यही ऑप्शन है तो वो आपका क्या करेंगे, उसको फिर टाइम वेस्ट नहीं करना, नेक्स्ट में मूव कर जाना आपने, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि इसमें यहाँ पे प्लस टू हो रहा है और इसमें माइनस टू हो रहा है। अब चेक करेंगे इसमें प्लस टू और माइनस टू, तो इसमें प्लस टू जैसे कि आई से प्लस टू करेंगे तो क्या बनेगा, आई से प्लस टू करके यहाँ पे एल बनना चाहिए, आई में, यस इसमें करेंगे हम एन से पी, तो उसमें प्लस टू आना चाहिए, तो यहाँ पे एल आना चाहिए, एक इसमें मिसिंग है एक्चुअली, यहाँ पे एल आना चाहिए, ठीक है। और इसमें माइनस टू करेंगे तो देखिए फिफ्टीन से थर्टीन, थर्टीन पे क्या आता है, थर्टीन पे आता है एम, तो आपका यहाँ पे एम आएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये कोड बन रहा है जो कि आपके ऑप्शन सी में बन रहा है। चलिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। इस क्वेश्चन में गिवन है कि देन को कोड किया गया है आर एल बी एस, तो हमें चेक करना है कि ये किस तरह से कोडिंग की गई है। R L B S check करेंगे कि रिलेशन क्या है। देखिए जैसे कि यहाँ पे क्या बन रहा है, ये ट्वेंटी है और ये एटीन है, माइनस टू हो गया, ये कितना है एट और ये कितना है ट्वेल्व, इसमें क्या हो गया प्लस फोर, ठीक है, इसमें प्लस फोर हो रहा है। यहाँ पे क्या है थ्री, यहाँ पे टू है, तो उसमें माइनस थ्री, और आगे देखिए ये फोर्टीन है और ये नाइनटीन है, कितना बन रहा है इसमें प्लस फाइव बन रहा है, ठीक है, चौदह और पाँच उन्नीस, ओके। अब ये जो कोडिंग है इसमें जो हमें यहाँ पे जो रिलेशन मिल रहा है वही चीज़ को हम अप्लाई करेंगे केस वर्ड में। देखिए केस वर्ड इस तरह से है, पहले करेंगे हम इसमें माइनस टू तो क्या आएगा ए, फिर करेंगे इसमें प्लस फोर तो क्या आएगा ई, ठीक है, प्लस फोर करना था। अल्टरनेट में चल रहा है, देखिए माइनस टू माइनस थ्री, फिर आगे माइनस फाइव आता, अगर मान लो यहाँ पे कोई और लेटर होता, ठीक है, पांच लेटर वर्ड होता, और क्या आ रहा है इसमें, फिर आएगा माइनस थ्री, तो इसमें देखिए एस नाइनटीन पे, नाइनटीन से थ्री कम कर दो सिक्सटीन, सिक्सटीन पे आता है पी, और इसमें क्या करना है हमने, इसमें फाइव करना है, फाइव ऐड करेंगे तो पहले ही पाँच पे जे जो है टेन पे आता है, तो ये ए ई पी जे जो आपकी पहली ऑप्शन है ये इसका आंसर बन रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूस वर्ड है, इसको नंबर्स की फॉर्म में लिखा गया है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जे यू आई सी ई, ठीक है, इसको लिखा गया है नाइनटीन, फोर्टी वन, सेवनटीन, फाइव और नाइन, ठीक है। अब चेक करते हैं, जैसे हमारे पास सी और ई है, इनको ये फाइव और नाइन लिखा गया, तो हम इसी से फाइंड आउट कर पाएंगे ना। देखिए सी को फाइव लिखा है और ई को नाइन, ठीक है। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो सभी लेटर्स, सभी नंबर्स क्या हैं आपके, सभी नंबर ऑड है और इवन आपको इसमें प्राइम नंबर भी मिल रहे हैं, ठीक है। तो हम चेक करेंगे, देखिए यहाँ पे ये ये जो ऑड नंबर्स है, ये ये चार प्राइम है, ये ऑड नंबर है, ठीक है। तो चेक करेंगे कि किस तरह से बन सकता है। देखिए अगर मैं ए को वन बनाऊं, ठीक है, और बी को मैं बनाऊं उसमें थ्री, सी को फाइव, डी को सेवन और ई को नाइन, ठीक है। तो इस तरह से बन जाएगा ना। देखिए अगर मैं आई तक पहुंचना चाहूँ, ई के बाद आएगा एफ, एफ के बाद जी, जी के बाद एच, एच के बाद आई, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे इलेवन, थर्टीन, फिफ्टीन, ठीक है, ये सेवनटीन, सेवनटीन में यहाँ पे पहुँच गया, ये मैंने इसको फाइंड आउट कर लिया, ठीक है। तो इसमें सेवनटीन एक्चुअली यहाँ पे आई का बन रहा है, तो ये हमने फाइंड आउट कर लिया। अब आपको ये चीज़ जब पता चल गई तो आप क्या करोगे, डायरेक्टली उसको अप्लाई करोगे किस वर्ड में, ये टॉय वर्ड में। देखिए टी, इसमें क्या बना है यहाँ पे, एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह पंद्रह सत्रह, ठीक है। सत्रह के बाद क्या आएगा, यानी कि आप डबल करके उसमें क्या करो, डबल करके एक ऐड कर लो, ठीक है। तो उसमें क्या आएगा, टी ट्वेंटी है, ट्वेंटी का डबल क्या आ जाएगा।
सॉरी इसमें हम कर ही लेते हैं इसको। देखिए आई जे कितना आएगा, ये 19 आ गया, ठीक है, जे जो कि हमने यहाँ पे फाइंड आउट किया था। के की बात करें तो ये 21, एल की बात करें तो ये 23, एम 25, एन 27, ठीक है, और ओ 29, ठीक है, इसकी जो है 29 आ जाएगा, ठीक है। पी की बात करें तो पी कितना आएगा, पी आ जाएगा इसमें 31। अब आप देख सकते हैं इसमें जितना इसका नंबर है, नंबर को डबल करो उससे एक कम करो, नंबर को डबल करो उससे एक कम कर लो, ये हमने फाइंड आउट कर लिया। तो टी ट्वेंटी है, ये ट्वेंटी पे ट्वेंटी का डबल करेंगे तो उससे एक कम कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, ये थर्टी नाइन, ठीक है। वाई ट्वेंटी फाइव है, उसको डबल करो उससे कम कर लो तो कितना आ जाएगा, फोर्टी नाइन, ठीक है। थर्टी नाइन, ट्वेंटी नाइन और फोर्टी नाइन जो होगा इसका आंसर बनेगा, ये आपकी ऑप्शन ए इसमें आंसर बनेगा, ठीक है। एक तो इसमें ऑड नंबर से आप इसको रिलेट कर सकते हो। सेकंड जो हमने अभी फाइंड आउट किया वो क्या था कि नंबर को डबल करो, जो पोजीशन वैल्यू उससे एक कम कर लो तो आपको उसमें उसकी पोजीशन मिले, जो कि यहाँ पे इसमें यूज़ किया गया है, ठीक है। अब चलिए जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में बोला गया है कि फॉर गिव वर्ड है, ठीक है, इसको लिखा गया है D P P H G W C. तो हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से लिख लेंगे फॉर गिव और D P P H G W C. हम रिलेट करने की कोशिश करेंगे। जैसे कि अगर हम बिना नंबर के इसको यूज़ करके देखें, देखिए एफ से ये डी बन गया, ठीक है, ओ से पी बन गया, आर से पी बना, जी से एच बना, आई से जी, वी से डब्ल्यू, ई से सी। तो कैसे बनेगा, एफ से डी कैसे बनेगा, एफ से डी बनेगा जब हम इसमें प्लस टू करेंगे, सॉरी माइनस टू करेंगे, ठीक है, ये माइनस होगा यहाँ पे माइनस टू, फिफ्टीन से सिक्सटीन इसमें क्या आ रहा है, ये प्लस वन आ गया। फिर आर से पी क्या बना, माइनस टू, फिर क्या बनेगा, जी से एच प्लस वन, फिर आई से जी माइनस टू, वी से डब्ल्यू प्लस वन, और इसमें क्या बन रहा है, ई से सी माइनस टू। तो अल्टरनेट में आपको ये नंबर देखने को मिल रहा है। अब यही चीज़ को हम रिक्वेस्ट वर्ड में देखते हैं तो कि पहले जो था इसमें माइनस टू है, फिर प्लस वन है, फिर माइनस टू, फिर प्लस वन, इसी तरह से चलेगा। तो क्या आएगा, इसमें माइनस टू करेंगे तो क्या आएगा, पी, फिर इसमें प्लस वन करेंगे तो क्या आएगा, ई के बाद आएगा एफ, माइनस टू करेंगे तो क्या आएगा, क्यू के पहले आता है आर, आर के पहले आता है इसमें सॉरी क्यू के पहले पी, पी के पहले आता है ओ, तो यहाँ पे आएगा। तो ये पी एफ ओ आपको पहली ऑप्शन में देखने को मिला। अभी यहाँ पे नन ऑफ दीज भी है ना, तो आपने चेक करना है इसको प्रॉपरली कि ये बन रहा है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पे यू, इसमें क्या करेंगे, प्लस वन, यू के बाद आएगा वी, तो यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। ई के, ई से माइनस टू करो, ई से पहले डी, डी से पहले सी, ठीक है, इसमें करेंगे प्लस वन तो एस से बाद आएगा टी, ठीक है, और इसमें करेंगे माइनस टू, ठीक है। तो माइनस टू करने पे क्या आ रहा है, माइनस टू करने पे आ रहा है आर। अब देखिए यहाँ पे डिफरेंट हो गया ना, डिफरेंट होगा क्योंकि यहाँ पे मिल रहा है यू और यहाँ पे मिल रहा है टी, तो उस वजह से क्या आएगा, ये नन ऑफ दीज ऑप्शन आएगी, ठीक है। तो इसलिए ऑप्शंस को गो थ्रू करें, बट अगर आपके पास इसमें से ये नन ऑफ दीज ऑप्शन ना होती तो हम इसमें से चेक करते, ठीक है, डायरेक्टली हम बता सकते थे उसमें, ठीक है। हो सकता था क्वेश्चन में एरर भी हो जाए, क्वेश्चन एरर वाले भी आ, आ सकते हैं, ठीक है। बट आपने क्या करना है, अपने जो भी आपको उसमें से आ, जो भी आपने इसमें आ, इसमें कोड निकाला है, ठीक है, जो भी आप इसमें लॉजिक निकाले उससे स्टिक रहना है, ठीक है। चलिए अब जैसे कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आ, बोला गया है कि मिनेंडर जो है इसको लिखा गया है आ, इस तरह से और हमें मैथमेटिक्स को लिखना है, ठीक है। तो M E A N D E R, तो इसमें लिखा गया कि four five one five four five nine. देखिए ध्यान से देखने पे ए वन पे ही आता है, ई फाइव पे आता है, ई फाइव पे आता है, फोर डी फोर पे, कुछ ना कुछ उन्होंने पोजीशन वैल्यू का उन्होंने यूज़ किया, मतलब एक लेटर एक पोजीशन वैल्यू को बता रहा है, यहाँ पे एक नंबर को बता रहा है, ठीक है। तो ये एम थर्टीन है, ठीक है, और एन फोर्टीन है और आर एटीन है। ये आपके डबल डिजिट बन रहे हैं। ध्यान से देखने पे पता क्या चल रहा है कि इन दोनों का सम ये बन रहा है, इन दोनों का सम ये बन रहा है और इन दोनों का सम ये बन रहा है, ठीक है। तो इसी तरह से आप क्या करेंगे, मैथमेटिक्स वर्ड अगर हम इसमें यूज करें तो देखिए यहाँ पे एम थर्टीन है, मतलब वन प्लस थ्री क्या बनेगा, four one, T two plus zero two, ठीक है। ये एट फाइव फोर, ठीक है, वन टू नाइन थ्री, और ये क्या बनेगा, देखिए नाइनटीन है, तो नाइनटीन का मतलब है वन प्लस नाइन क्या बनेगा टेन, टेन का मतलब है वन प्लस जीरो, ये भी क्या बनेगा वन, ठीक है। तो इस तरह से बन रहा है। अब आप देखिए कौन सी ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, ये मिल रहा है आपको सेकंड ऑप्शन में देखने को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ये क्वेश्चन गिवन है यहाँ पे कि टाइम को लिखा गया है ओ ई जे सी, रिवर को लिखा गया है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे दो जो है आपको यहाँ पे एग्जाम्पल दिए गए हैं, तो हमें फाइंड आउट कर रहे हैं इसमें कि क्या रिलेशन होगा। तो टाइम वर्ड है, टाइम में क्या किया है O E J C, twenty nine thirteen five fifteen five ten three, three से देखिए फाइव से थ्री बना माइनस टू, थर्टीन से टेन बना माइनस थ्री, नाइन से फाइव बना माइनस फोर, ट्वेंटी से फाइव बना माइनस फाइव, फिफ्टीन माइनस फाइव, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पे लॉजिक चल रहा है कि राइट हैंड से ये शुरू हो रहा है। अगर हम एग्जांपल देखें रिवर वर्ड, तो रिवर वर्ड में क्या गिवन है यहाँ पे कि L D R B P, देखिए यहाँ पे हुआ इसमें माइनस टू, Minus three, minus four, minus five, देखिए नाइन था और ये फोर है तो माइनस फाइव करके फोर बन गया, ठीक है। उसी तरह से ये एटीन है, अगर मैं इसमें माइनस सिक्स करूंगा ये ट्वेल्व बनता है, ठीक है। मतलब राइट साइड से ये शुरू हो रहा है, लेफ्ट की तरफ जो है नंबर जो डिफरेंस मतलब माइनस जो है माइनस पे वैल्यू बढ़ रही है। तो हम यही क्लाउड वर्ड में चेक करेंगे, सी एल ओ यू डी, ठीक है। माइनस टू करके आएगा बी, माइनस थ्री करके आएगा, देखिए ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन से थ्री कम कर दो एटीन, एटीन पे आता है आर, तो ये आर और बी आपको यहाँ पे मिल रहा है, बाकी जगह नहीं मिल रहा है, मतलब यही ऑप्शन होगी, ठीक है। चेक करेंगे, कंफर्म करेंगे, देखिए जैसे फिफ्टीन है, फिफ्टीन से माइनस फोर करेंगे तो क्या आएगा इलेवन, इलेवन पे आता है के, यहाँ पे आपको मिल रहा है, ठीक है। ये आ गया ट्वेल्व, ट्वेल्व से माइनस फाइव करो क्या आएगा सेवन, सात और पाँच बारह, ठीक है, तो सेवन पे आता है जी। और उसी तरह से ये क्या बनेगा यहाँ पे थ्री है, थ्री से माइनस सिक्स करना है, अब थ्री से माइनस सिक्स करना है तो ये सबसे बड़ा टास्क होगा, ठीक है, क्योंकि हमें सी है तो सी से पहले हमें कोई भी, सी से पहले बी है, बी से ए, उसके पहले क्या आएगा, उसके पहले आपने क्या करना है, ऐसा कंसीडर करना है कि ए से शुरू है जेड, जेड पे खत्म हो रहा है, जेड के नेक्स्ट लेटर जो है वो भी क्या बन रहा है, ए बन रहा है, तो उसमें क्या आएगा सी से, सी को हम नहीं लेंगे, B A Z Y X और डब्ल्यू, ठीक है, तो ये बन रहा है ना सिक्स, तो क्या बनेगा यहाँ पे इसका जो बनेगा यहाँ पे डब्ल्यू, तो डब्ल्यू जी के आर बी आपको पहली ऑप्शन में ये देखने को मिल रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे काउंसिल वर्ड है, काउंसिल वर्ड को लिखा गया इस तरह से, ठीक है, हमें बताना है कि गाइडेंस वर्ड को किस तरह से लिखा जाएगा, तो C O U N S E L, तो क्या लिखा गया है इसमें B I T I R A K. देखिए सी से बी माइनस वन, ओ से आई, ओ कितने पे है पंद्रह पे, ये नौ पे, क्या बन रहा है नौ छः पंद्रह माइनस छः, इक्कीस से बीस क्या बन रहा है माइनस वन, ठीक है। इसमें देखो एस से आर माइनस वन, एल से के माइनस वन, अल्टरनेट पे आपको माइनस वन दिख रहा है, और देखिए चौदह से नौ माइनस पाँच, पाँच से एक माइनस चार, ये बन रहा है ना इस तरह से। अगर मान लो आगे आएगा तो यहाँ पे माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो हम चेक करेंगे कि इसमें गाइडेंस वर्ड में क्या इसको अप्लाई किया जा सकता है। तो देखिए यहाँ पे इसमें माइनस वन करके क्या आएगा, पहला हमारा माइनस वन था, अल्टरनेट में माइनस वन है, ठीक है। तो जी से पहले क्या आएगा, जी से पहले आएगा एफ, एफ कहाँ पे मिल रहा है, एफ मिल रहा है इन दो ऑप्शन में। यू के, यू ट्वेंटी वन है, इससे क्या करना है, इससे माइनस छः करना है, इक्कीस से छः कम कर दो, इक्कीस से छः कम किया तो क्या आएगा पंद्रह, ठीक है। तो पंद्रह पे क्या आता है ओ, तो ये वाली ऑप्शन इसमें आने चाहिए, बट इसमें नन ऑप्शन भी है, मतलब नन ऑफ these, ठीक है। तो इसमें क्या आएगा यहाँ पे ये नौ है, नौ से आठ, ये एफ ओ एच बन रहा है, ठीक है, एफ ओ एच यहाँ पे मिल रहा है। फिर क्या बन रहा है, ये डी है, इसमें minus six, minus one, minus five, इसमें माइनस फाइव करेंगे तो क्या आएगा, माइनस फाइव करने पे यही बन रहा है वाई, ठीक है, और बाकी भी आपके इसी तरह से चलेंगे, तो ये ऑप्शन इसमें बनेगी आपकी, ठीक है, बी ऑप्शन। ओके क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। ये क्वेश्चन दिया गया आपको, यहाँ पे नंबर्स दिए गए हैं, ठीक है। जैसे अगर हम बैट वर्ड को देखेंगे तो ये लिखा गया है, चैट वर्ड को देखेंगे तो इस तरह से बनना है। अब हम बैट वर्ड से इसको बता बना के देखते हैं कि बैट से ये सेवन एट सेवन कैसे बनेगा, ठीक है। देखिए बी आता है टू पे, ये वन पे, ठीक है, और ये ट्वेंटी पे, रिलेशन नहीं बन रहा, जैसे कि हमने ऐड कर दिया। अब देखिए बी का ऑपोजिट आता है वाई, वाई कितने पे आता है, वाई आता है ट्वेंटी फाइव पे। अब क्या इससे हम इन दोनों को ऐड करके सेवन बना सकते हैं? यस बना सकते हैं। ए आता है, ए का ऑपोजिट आता है जेड, जेड आता है ट्वेंटी सिक्स पे, क्या इन दोनों को ऐड करके एट बनाया जा सकता है? यस बना सकते हैं। उसी तरह से ये टी का ऑपोजिट जी, जी सेवन पे आता है तो इसका सेवन ही रहेगा, ये बन रहा है। क्या यही जो है चैट वर्ड के लिए भी एप्लीकेबल है? तो देखिए यहाँ पे चैट सी, सी का ऑपोजिट एक्स, एक्स आता है ट्वेंटी फोर पे, दोनों को ऐड करो सिक्स, ठीक है, सिक्स हमें मिल गया। एच का ऑपोजिट एस, एस आता है नाइन्टी पे, दोनों को ऐड करो तो क्या बनेगा टेन, टेन को फर्दर ऐड करो वन और जीरो को तो वन आएगा, ठीक है। ए का ऑपोजिट जेड, जेड देखिए जो कि हमने यहाँ पे बनाया तो क्या बनेगा, यहाँ पे एट बनेगा। टी का ऑपोजिट जी जो कि हमने यहाँ पे बनाया तो ये बन रहा है, ठीक है। वही चीज़ हम स्लेट वर्ड के लिए अप्लाई करेंगे, तो देखिए यहाँ पे स्लेट वर्ड के लिए क्या बनेगा, एस का ऑपोजिट एच, एच कितने पे आता है एट पे, एट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। एल का ऑपोजिट क्या बनेगा ओ, ओ कितने पे आता है पंद्रह पे, पंद्रह का मतलब एक प्लस पाँच छः, ठीक है, छः देखने को मिलेगा। इसमें से कौन सी ऑप्शन आएगी, एक तो ये ऑप्शन बन रही है, एक ये ऑप्शन बन रही है। ए का ऑपोजिट जेड कितना बन रहा है एट, टी टी का ऑपोजिट जी है सेवन, ठीक है, ई का जो है ई का ऑपोजिट वी है फोर, तो ये ऑप्शन मिल रही है eight six eight seven four, तो eight six eight seven four option B इसका आंसर बन रहा है, ठीक है। तो ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस, आई होप आपको समझ आ चुके होंगे। तो that is all for now. तो please like, subscribe and share. Thank you.